वर्चुअल क्लासरूम में मैं सैयद मोहम्मद हुसैन आप तमाम का इस्तकबाल करता हूँ। बच्चों, स्कूलें बंद हैं लेकिन तालीम का सिलसिला जारी है। आज हम जमात आठवीं मजमून जोग्राफिया सबक नंबर नौ इसका मुताला करने जा रहे हैं। तो आइए शुरू करते हैं। जमात आठवीं मजमून जोग्राफिया सबक नंबर नौ नक्शे का पैमाना। बच्चों, आज हम इस सबक का मुतालिया करने जा रहे हैं। आइए शुरू करते हैं नक्शे का पैमाना सबक नंबर नौ। आपको सामने जो तस्वीर नज़र आ रही है, ज़रा इसका गौर से मुशाहिदा कीजिए। तस्वीर में हमें चंद चीज़ें नज़र आ रही हैं कि एक मुसव्विर है, एक आर्टिस्ट है और वो क्या कर रहा है, एक तस्वीर बना रहा है जिसको हम मुसव्विर कहते हैं। वो क्या करता है, तस्वीरें बनाता है और उसके हाथ में एक पेंसिल है और वो पेंसिल से सामने जो उसके मंज़र नज़र आ रहा है उसकी क्या करता है, वो थोड़ी सी लंबाई नापने के लिए इस्तेमाल कर रहा है और उसको उसी तरह जो है ड्रा करने की कोशिश कर रहा है। जब हम शक्ल का मुशाहिदा करते हैं तो मुसव्विर मंज़र का अंदाज़ा लगाते हुए क्या करता है, तस्वीर बनाता है। उसी तरह जो दूसरी शक्ल हमको नज़र आ रही है इसके अंदर तुलबा नक्शे देखते हुए हमें नज़र आ रहे हैं। बच्चों देखिए, ये सामने इस तस्वीर का मुशाहिदा करने पे मालूम पड़ता है कि ये तस्वीर दुनिया की नक्शे की तस्वीर है और सामने उसके ग्लोब भी रखा हुआ है और बच्चे उसके अंदर मुल्क ढूंढ रहे हैं। जैसे ये बच्चा भारत कहाँ है वो इस नक्शे में बताने की कोशिश कर रहा है। इन तमाम बातों को जानने के बाद आइए जानते हैं इसके कुछ सवालात हैं। हमने जो तस्वीरों का मुशाहिदा किया है, तस्वीरों का मुशाहिदा करके जमात में बातचीत कीजिए और इन सवालात के जवाब देने की कोशिश कीजिए। बच्चों, हम इनको समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे चंद सवालात दिए हैं, हमको उसके जवाब देना है। जैसे पहला सवाल है, मुसव्विर के मखसूस अंदाज़ में हाथों में पेंसिल पकड़ने का मकसद क्या होगा। इस तस्वीर को देखने के बाद हमको ये लगता है कि ये तस्वीर में क्या नाप रहा है, वो हाथ में जो पेंसिल है उसके उससे क्या नाप रहा है। तो हम इसका जवाब इस तरह दे सकते हैं कि मुसव्विर जो तस्वीर बनाने वाला है वो क्या करता है, पेंसिल हाथ में रखकर मखसूस अंदाजे से पेंसिल की पकड़ता है और उसकी ऊंचाई का अंदाज़ा लगाने की कोशिश कर रहा है। दूसरा सवाल है, इतने बड़े कुदरती मंज़र को एक कागज़ पर कैसे उतारेगा।
तो कागज़ हमारा छोटा है, लेकिन जो सामने मंज़र नज़र आ रहा है वो बहुत बड़ा है। तो जो मुसव्विर है, तस्वीर बनाने वाला, ये बड़े कुदरती मंज़र को मुनासिब पैमाने के लिहाज से इस छोटे कागज़ के ऊपर पूरा उतारने की कोशिश करता है। अगला सवाल है, दुनिया के तमाम ममालिक को एक ही नक्शे में बताना कैसे मुमकिन हुआ होगा? है ना, ऐसा सवाल हमको आ सकता है कि दुनिया इतनी बड़ी है लेकिन हमने पूरी दुनिया का नक्शा एक कागज़ के ऊपर बना लिया। तो इसका जवाब हम ये कह सकते हैं कि पैमाने का इस्तेमाल करने की वजह से दुनिया के तमाम मुल्कों को एक ही नक्शे में बताना मुमकिन हुआ होगा। उसके कुछ पैमाइश की गई और उसके लिहाज से नक्शा बनाए गए। अगला सवाल है, दोनों तस्वीरों में कौन सी यकसानियत है? हमने जो तस्वीर देखी मुसव्विर और ये बच्चों वाली, दोनों तस्वीरों में ज़मीन के फासले को मुनासिब पैमाने में कम करके दिखाया गया है। इस तरह हम इन सवालात के जवाब दे सकते हैं। आइए अब इसकी जोग्राफियाई वजाहत जानते हैं। मुसव्विर पेंसिल से करीब के मंज़र का अंदाजे से तनासुब लेता है। इसके बाद कागज़ पर इसका खाका तैयार करता है। मुतनासिब तस्वीर बनाने के लिए मुसव्विर इस तरह का अमल करता है। नक्शे तैयार करने के लिए सर्वे यानी मुआयना किया जाता है। इस वक्त मखसूस किस्म के पैमाने का इंतखाब किया जाता है। इसी पैमाने की बुनियाद पर खाका तैयार करके ज़मीन या ज़मीन की किसी नक्शे का खाका या नक्शा तैयार किया जाता है। अमल करके देखिए बच्चों, ये जो एक्टिविटी आपके सामने नज़र आ रही है इसको आप अपने उस्ताद, सरपरस्त, वालिदैन की मदद से इसको करके देखिए। यहाँ पे जो मिसाल हमको दी जा रही है वो है तुलबा की ऊंचाई नापने के लिए पैमाइशी पट्टी की मदद से ज़मीन से 180 सेंटीमीटर तक की ऊंचाई तक जमात की दीवार पर निशानात लगाए जाते हैं। जिस तरह हम लोग कोई खेल का कंपटीशन लेते हैं या फिर जो हमारी प्रोग्रेस कार्ड है उसके अंदर जब आपकी हाइट लिखना होती है तो हमारे टीचर बराबर से हमारी हाइट उस कार्ड के ऊपर लिख देते हैं। तो इस तरह आपको दीवार के ऊपर निशान बनाना है और हर तालिब इल्म की ऊंचाई नाप कर उसका इंदराज करना है, लिख के रखना है उसको। और इसी दीवार के पस मंज़र में देखते हुए पाँच पाँच के ग्रुप बनाकर तुलबा के सामने से पूरी ऊंचाई की मजमूई फ़ोटो निकाली है। जिस तरह से यहाँ पे तस्वीर में बताया गया है कि ये चार बच्चे एक ही लाइन में हैं और साइड में जो दीवार नज़र आ रही है उसके ऊपर हमने सेंटीमीटर के निशानात बनाए हैं।
ये एक्टिविटी आप अपने उस्ताद और वालिदैन की मदद से अपने घर पे भी कर सकते हैं। एक फ़ोटो की कॉपी बनाइए, आपकी और आपके दोस्तों की फ़ोटो में ऊंचाई पैमाइश पट्टी की मदद से नापिए। अपने और दोस्तों की हकीकी ऊंचाई और फ़ोटो की ऊंचाई दर्ज ज़ैल जदवल में लिखिए और उसका तनासुब लिखिए। जैसे हम ऊंचाई लिखते हैं जब उसकी तस्वीर बनाते हैं और तस्वीर बनाने के बाद उसकी जो सेंटीमीटर की जो हमारी पट्टी होती है उससे हम फ़ोटो के ऊपर जो हमारी तस्वीर आई है उसके निशानात को हम लिख के रखेंगे, नोट करके रखेंगे। तो आपको मालूम ये होगा, इससे हमको ये पता चलता है कि जैसे हमने वो जो मुसव्विर ने जो तस्वीर बनाया था उसने अंदाजे से उन चीज़ों की बनावट की थी और बड़े कुदरती मंज़र को एक कागज़ के ऊपर पेश किया था। जिस तरह से दुनिया के नक्शे को एक कागज़ के ऊपर बताया जाता है उसी तरह का पैमाना यहाँ पर आपको आपकी तस्वीर में नज़र आएगा। बच्चों, यहाँ पर एक टेबल भी आपको नज़र आ रहा है जिसके अंदर जाफ़र की ऊंचाई, फ़ोटो में उसकी ऊंचाई 10 सेंटीमीटर है, लेकिन हकीकी ऊंचाई यानी वो जो दीवार के ऊपर हमने उसकी ऊंचाई नापी थी वो है 130 सेंटीमीटर। तो इसका तनासुब होता है, जब हम इसको 10 के तनासुब में लिखते हैं तो फ़ोटो और हकीकी ऊंचाई का जो तनासुब रहेगा वो एक निस्बत तेरह का रहेगा। इसी तरह इस जदवल का इस्तेमाल कीजिए अपने दोस्त, अपने भाई बहन के साथ में लेकर इनकी पहले हम सेंटीमीटर में ऊंचाई नापेंगे, फिर उसकी फ़ोटो निकाल के उसकी हकीकी जो पैमाइश है इनका तनासुब मालूम कीजिए। इसकी जोग्राफियाई वजाहत मालूम करते हैं। ज़मीन या इसकी किसी मखसूस या मुतय्यना हिस्से की मालूमात को हम ग्लोब या नक्शे की मदद से हासिल कर सकते हैं। देखो बच्चों, हम लोग जो अभी तस्वीर देखी उसके अंदर दो चीज़ें हमको नज़र आई, एक था ग्लोब और एक जो नक्शा था दुनिया का। तो ये जो मालूमात हम तैयार करते हैं, नक्शा तैयार करते वक्त ज़मीन पर मौजूद हकीकी फासलों को कागज़ पर लाने के लिए छोटे पैमाने में तब्दील किया जाता है। उसको हम ज़मीन के ऊपर बहुत ज़्यादा लंबाई है उसको हम कागज़ के ऊपर छोटा कर देते हैं। इसके लिए हिंसी या रियाजियाती तरीक़े का इस्तेमाल किया जाता है। रियाजियाती और हिंसों का इस्तेमाल किया जाता है। इसके लिए नक्शे के पैमाने इस्तेमाल किए जाते हैं। आइए नक्शे के इन जुज़ पैमाने का तारुफ़ हासिल करते हैं।
बताइए तो भला, साइम और मसरत इन दोनों के गांव के दरमियान का हकीकी फासला 50 किलोमीटर है। मसरत और फरहत के गांव का दरमियानी फासला 20 किलोमीटर है। साइम और फरहत इनके गांव का दरमियानी फासला 60 किलोमीटर है। शक्ल नौ अशरिया चार के नक्शे में ये गांव दिखाए गए हैं। इन नक्शों का पैमाना एक सेंटीमीटर बराबर दस किलोमीटर है। नक्शे में दरमियानी फासले की पैमाइश कीजिए और मालूम कीजिए कि कौन सा गांव किसका है। नाम और फासले का इंदराज कीजिए। आइए बच्चों, ये जो हमको शक्ल दी गई है ये तीन गांव के नाम दिए हैं और आपको इन तीनों गांवों में ये जो तीन बच्चों के नाम दिए हैं, सायम, फरहत और मसरत, इनके गांव कौन से हैं आपको मालूम करना है। तो आइए इसको समझते हैं। देखिए, इसको मुशाहिदा कीजिए अच्छे से। ये जो हमको शक्ल नज़र आ रही है ये एक मुस्ततील की शक्ल है। इन तीनों के गांव के दरमियान का हकीकी फासला बराबर एक सम यहाँ पर हमको देखना है और हम हमारे पट्टी की मदद से नापेंगे और इनको नामजद करेंगे कि कौन सा गांव किसका है। आगे बढ़ते हैं। आइए जोग्राफियाई वजाहत जानते हैं इसकी। जोग्राफियाई वजाहत, नक्शे के पैमाने में नक्शे पर किसी दो खतूत के दरमियानी फासले पर इन्हीं नुक्तों के ज़मीन पर हकीकी फासले के दरमियान एक तनासुब रखना पड़ता है। ज़मीन पर हकीकी फासला और नक्शे पर फासले का तनासुब ही नक्शे का पैमाना होता है। देखिए बच्चों, जैसा हमने भी बताया कि इन तीनों के गांव का जो फासला है इसको हम कागज़ के ऊपर एक सेंटीमीटर में बता रहे हैं, लेकिन उसका हकीकी फासला दस किलोमीटर है। मुतनासिब पैमाने का नक्शा बनाने के लिए ज़मीन पर हकीकी फासलों की मालूमात ज़रूरी है। जब तक ये होगी नहीं हमको नक्शा बनाने नहीं आएगा। ये ज़मीनी फासले सर्वे करते वक्त नापे जाते हैं। फासलों के मुताबिक जो मुनासिब होता है इस तनासुब के मुताबिक पैमाने के लिए नक्शे तैयार किया जाता है। नक्शा तैयार हो जाने पर नक्शे पर इस पैमाने का इंदराज करना पड़ता है, जिसकी वजह से नक्शे का मुतालिया करना ज़मीन पर दो मुकामात के हकीकी फासले को समझने में मदद मिलती है। नक्शे में पैमाना ज़ाहिर करने के तीन तरीक़े हैं। बच्चों जानिए, नक्शे के पैमाने के तीन तरीक़े हैं। पहला है लफ्ज़ी पैमाना, दूसरा अददी पैमाना और तीसरा ख़ती पैमाना, जिसे हम ख़ती तनासुब या तरसीमी पैमाना भी कहते हैं। आइए इनको एक एक करके समझने की कोशिश करते हैं।
इस शक्ल का मुतालिया कीजिए, मुशाहिदा कीजिए। नौ अशारिया पाँच आपके सामने जो शक्ल नज़र आ रही है, शक्ल में रियासत महाराष्ट्र आपको नज़र आ रही है। इनमें तीनों ही किस्म के पैमाने दिखाए गए हैं। पैमाने के लिखने के तरीक़े का फ़र्क को अच्छी तरह ज़हन कीजिए। देखो बच्चे, यहाँ पे तीन तरीक़े हमको देखने मिलते हैं, जो कि लफ्ज़ी पैमाना है, अददी पैमाना है और ख़ती पैमाना। ये तीनों जो है हमको इस नक्शे में नज़र आते हैं। इसका इशारे देखिए, यहाँ पे नक्शे के पैमाने के लिए तीन चीज़ों का इस्तेमाल किया गया है। सबसे पहले समझते हैं लफ्ज़ी पैमाना क्या होता है। जिस पैमाने में फासला दिखाने के लिए पैमाना ज़ाहिर करने वाले लफ्ज़ इस्तेमाल किए जाते हैं, इसे लफ्ज़ी पैमाना कहते हैं। जैसे एक सेंटीमीटर बराबर साठ किलोमीटर। इस तरह के पैमाने होने पर इस पैमाने में नक्शे पर एक सेंटीमीटर का इकाई फासला ज़मीन पर साठ किलोमीटर इकाई फासले को ज़ाहिर करता है। यहाँ पे हमको बताया गया है कि एक सेंटीमीटर बराबर साठ किलोमीटर, तो जब हम उसको सेंटीमीटर में नापते हैं तो एक सेंटीमीटर का मतलब होता है साठ किलोमीटर। उसी तरह हम लोग उसको आगे काउंट करेंगे, दो सेंटीमीटर का इधर क्या हो जाएगा, एक सौ बीस हो जाएगा। तो इस तरह ज़मीन का फासला लफ्ज़ी पैमाने में हम बता सकते हैं। दूसरा है अददी पैमाना। ये पैमाना हकीकत में तनासुब की शक्ल में दिखाया जाता है। मसलन साठ लाख निस्बत एक, इसमें एक नक्शे पर फासला है, जबकि साठ लाख ये ज़मीन पर फासला है। ये नक्शे के फासले का साठ लाख गुना है। इस पैमाने में सिर्फ आदाद का इस्तेमाल किया जाता है। कसर ज़ाहिर करने वाले पैमाने को कसरी नुमाइंदा भी कहते हैं। ये पैमाने इस तरीक़े से लिखा जाता है, एक निस्बत साठ लाख। तो उसको कसर में कैसे लिखेंगे हम, एक बटा साठ लाख। यानी इस पैमाने के साथ पैमाना ज़ाहिर करने वाले लफ्ज़ नहीं लिखा जाता। तनासुब के बाएं जानिब के अदद के लिए जो इकाई इस्तेमाल की जाती है वही इकाई दाएं जानिब के आदाद के लिए भी इस्तेमाल होती है। ये था अददी पैमाने के बारे में। आगे बढ़ते हैं हम, नक्शे का जो तीसरा पैमाना है उसको हम कहते हैं ख़ती पैमाना। इस पैमाने को एक ख़त की शक्ल में नक्शे पर खींचा जाता है। नक्शे पर किसी भी दो मुकामात की हकीकी फासले को ख़ती पैमाने की मदद से नापा जा सकता है।
देखिए बच्चों, यहाँ पे जो आपको तस्वीर नज़र आ रही है इसको हम कहेंगे ख़ती पैमाना। उसके ऊपर जैसा नज़र आ रहा है आपको दस किलोमीटर है, पाँच किलोमीटर है। फिर इस तरफ अगर हम जाएंगे तो पचास, चालीस, तीस, इस तरह जो है उसको ज़ाहिर किया जाता है ख़ती पैमाने को। पैमाइशी पट्टी दस्तयाब न होने पर कंपास, घास या सादा लकड़ी, टेढ़ी मेढ़ी लकीरों के लिए धागे का इस्तेमाल करके नक्शे पर मुकामात के हकीकी फासले को मालूम कर सकते हैं। दर्ज ज़ैल सरगर्मी के ज़रिए ये बात आपको समझ में आ जाएगी। जब हम ये सरगर्मी करते हैं अपने उस्ताद के साथ या हमारे वालिदैन के साथ तो हमको इनका फासला समझ में आ जाता है। इसे कहते हैं ख़ती पैमाना। ख़ती पैमाने की अहमियत क्या है? अक्सर बुनियादी नक्शों को छोटा या बड़ा करना पड़ता है। इस वक्त नक्शे का पैमाना बदल जाता है। नक्शे को छोटा या बड़ा करने के कई तरीक़े हैं। इनमें से एक ये है कि असल नक्शे का फ़ोटो निकालकर इसे छोटा या बड़ा किया जा सकता है। इस तरीक़े से नक्शे के छोटा या बड़ा करने पर इस पर लिखे हुए अल्फाज या पैमाने के आदाद नक्शे की जसामत के लिहाज से नहीं बदलते। इसके बरखिलाफ़ नक्शे पर अगर ख़ती पैमाना बना हुआ है तो नक्शे के जसामत के लिहाज से ख़ती पैमाना भी बदलता है और बदलते हुए नक्शे का पैमाना दुरुस्त रहता है। अददी और लफ्ज़ी पैमानों की जसामत नए नक्शों में बदलने के बावजूद इनकी कीमतों में तब्दीली नहीं होती। इसलिए एटलस, दीवारी नक्शे वगैरह में ख़ती पैमाने का इस्तेमाल किया जाता है। अमल कीजिए। शक्ल नौ अशारिया छः में एक यूनिवर्सिटी के अतराफ़ में कई मुकामात बताए गए हैं। मुजस्समे से दाखिली दरवाजे तक का दरमियानी फासला सिफर अशारिया पाँच किलोमीटर है। इस फासले की पैमाइश कीजिए और नक्शे के पैमाना तय कीजिए। हमको जो शक्ल नज़र आ रही है इसके अंदर नक्शे का पैमाना तय करना है। खाके में दिए हुए खाली चौकोनों में लफ्ज़ी पैमाना, अददी पैमाना और ख़ती पैमाने की शक्ल में ये ये पैमाना लिखिए। दर्ज ज़ैल मुकामात के दरमियानी रास्तों की बुनियाद पर शक्ल में दिखाए गए फासलों का मुतालिया करते हुए इनकी हकीकी फासलों का इंदराज कीजिए। बच्चों, आपको इस तस्वीर को देखना है और उसकी मदद से हमको इसकी लंबाई अपनी पट्टी की मदद से नाप कर यहाँ पर लिखना है। यहाँ पे हमसे चंद चीज़ें पूछी जा रही हैं, जैसा तिब्बी मरकज़ से लाइब्रेरी तक का फासला आपको नापना है और उसको लिखना है। उसी तरह तालाब से मीटिंग हॉल तक का फासला, दफ्तर से तालाब तक का फासला, मीटिंग हॉल से दफ्तर तक का फासला और तिब्बी मरकज़ से मीटिंग हॉल तक का फासला और आखिरी है तालाब से लाइब्रेरी तक का फासला। इनको नापिए और जो खाली जगह दी है इनको मुकम्मल कीजिए। अपने अपने उस्ताद, सरपरस्त या वालिदैन की मदद से इसको मुकम्मल कीजिए। बड़े पैमाने और छोटे पैमाने के नक्शे। बच्चों यहाँ पे हमको एक शक्ल नज़र आ रही है। इस शक्ल में शॉपिंग मॉल से दीगर मुकामात तक के ज़मीनी फासले कितना है तलाश कीजिए और अगले सफ़े पर जो हमको ये जो जदवल दिया हुआ है इसको क्या करना है, उसमें लिखना है। बड़े पैमाने और छोटे पैमाने के नक्शे। जिस नक्शे में ज़मीन के महदूद हिस्सा ज़्यादा से ज़्यादा जगह घेरते हैं इन्हें बड़े पैमाने के नक्शे कहते हैं। जहाँ पे ज़मीन का महदूद हिस्सा है और वो जगह क्या करता है, ज़्यादा घेरता है, इसे हम बड़े पैमाने के नक्शे हैं। उसकी मिसालें जैसा कोई शहर का नक्शा है, गांव का, खेत का वगैरह के जो नक्शे हैं, ये बड़े पैमाने के नक्शे के पैमानों की नक्शों की मिसालें आमतौर पर एक निस्बत दस हज़ार से कम पैमाइश वाले नक्शे बड़े पैमाने वाले नक्शे कहलाते हैं। रियाजी में हम जब दो कसरों का मुवाज़ना करते हैं तो जिस कसर के नसब नुमा का अदद छोटा होता है इस कसर की कीमत ज़्यादा होती है। नक्शे के पैमाने में कसर ना होकर इसमें तनासुब होता है, इसलिए इसको तनासुब की निस्बत में लिखते हैं। जैसा एक की निस्बत का तनासुब कितना है, दस हज़ार का। इसी अददी पैमाने को बड़े पैमाना और एक का तनासुब पचास हज़ार के अददी पैमाने को छोटा पैमाना कहते हैं। देखिए दो चीज़ें यहाँ पे ध्यान रखिए, जो बड़ा पैमाना और छोटा पैमाना किसको कहेंगे हम। एक की तनासुब कितना बता रहा है उसके पचास हज़ार के अददी पैमाने को हम छोटा पैमाना कह सकते हैं। जिस नक्शे में ज़मीन का हिस्सा कम जगह घेरता है वो छोटे पैमाने का नक्शा होता है। कम जगह हमको बताई जा रही है, ज़मीन का हिस्सा वहाँ पे कम गिरा होता है, ये होता है छोटे नक्शे का पैमाना। इसलिए ज़मीन की किसी वसी और अरीज़ हिस्से की मालूमात दिखाने के लिए छोटे पैमाने का इस्तेमाल करके छोटे पैमाने के नक्शे तैयार किए जाते हैं।
एटलस के नक्शे दुनिया के नक्शे छोटे पैमानों के नक्शों की मिसालें हैं। एटलस के बहुत सारे नक्शे भी छोटे पैमाने के नक्शों की मिसालें हैं। तो इस तरह जो एटलस के नक्शे हैं वो छोटे पैमानों के नक्शों की मिसालें बताई जाती हैं। अब यहाँ पर देखिए, इसे जहन में रखिए, यहाँ पर आपको पैमाना दो चीज़ों में बताया गया है, जैसा कि हम अभी पढ़ चुके हैं। जब हम उसको कागज़ पे उतारते हैं और उसका जो हकीकी फासला है, इसके अंदर जो फ़र्क है उनको बताया गया है। लफ्ज़ी पैमाना क्या होता है, जब हम उसको ज़मीन पे बताते हैं तो वह हकीकी पैमाने जैसा साठ किलोमीटर है, लेकिन जब हम उसको नक्शे में बता रहे हैं हम उसको एक सेंटीमीटर के बराबर बताते हैं। उसके बाद जो अददी पैमाना है, ज़मीन पर उसका फासला अगर हम उसको एक का तनासु बता रहे हैं तो वो नक्शे का जो फासला है वो होगा साठ लाख। ये हो गया अददी पैमाने की मिसाल। और जो हमारे तीसरे पैमाने का नक्शा है जिसको हम ख़ती पैमाना कहते हैं, वो ज़मीन के ऊपर का जो फासला रहेगा वो है साठ किलोमीटर, जैसा यहाँ पे बताया है। जो हमारा पैमाना ख़ती पैमाना है और नक्शे पर उसका पैमाना किलोमीटर में बताया जाता है। इस तरह के तीनों जो पैमाने हैं, लफ्ज़ी पैमाना, अददी पैमाना और ख़ती पैमाना, इनके बारे में हमने जाना। इसे अच्छे से जहन नशीन कर लीजिए। बच्चों, इसे भी जानना ज़रूरी है कि इसे हम हमेशा जहन में रखें कि नक्शे पर जब पैमाने लिखते हैं तो नक्शा लिखते वक्त बाएं तरफ नक्शे पर के फासले दिखाए जाते हैं और जबकि दाएं जानिब ज़मीन का फासला दिखाया जाता है। ये दो साइड आपको ध्यान रखना है कि जब हम हमारे राइट साइड में देखते हैं तो वहाँ पे नक्शे का फासला जो बताया जाता है और जो लेफ़्ट साइड होती है उस पर ज़मीन का फासला दिखाया जाता है। अब यहाँ पर हमको एक जदवल नज़र आ रहा है, इसको भी ध्यान में रखना है। यहाँ पर हमको चार चीज़ें दिखाई गई हैं। सबसे पहले नक्शे का पैमाना कौन सा है, ज़मीन पर घिरा हुआ इलाका कितना है, दी हुई मालूमात कैसी किस्म की है और उसकी मिसालें कौन सी हैं। आइए इसको समझते हैं। बड़े पैमाने के जो नक्शे होते हैं वो ज़मीन पर घिरा हुआ उसका इलाका होता है कम, उसके अंदर जो मालूमात दी जाती है वो ज़्यादा तफसीली मालूमात होती है और इसकी मिसाल रहेंगी गांव, स्कूल, खेत का खाका वगैरह। ये हो गई बड़े पैमाने के नक्शे की मिसाल। उसी तरह जब हम छोटे के नक्शे की पैमाइश करते हैं, नक्शे का पैमाना बताते हैं, तो ज़मीन पर उसका घिरा हुआ हिस्सा ज़्यादा होता है इलाका। तफसीलात जो हमको नक्शे की मदद से मिलती हैं वो कम तफसीलात मिलती हैं और उसकी मिसालें हैं एटलस के नक्शे, किसी मुल्क का नक्शा या किसी बर आज़म का नक्शा और दुनिया का नक्शा। ये छोटे पैमाने के नक्शों की मिसालें हैं।
तो बच्चों, इन तमाम चीज़ों को आप हमेशा जहन में रखिए। अब और यहाँ पे कोशिश करके देखिए, बताया गया है कि ज़ैल में जो फासले दिए हैं या अददी पैमानों की जमात बंदी बड़े पैमाने और छोटे पैमानों में कीजिए, जैसा यहाँ पे आपको नज़र आता है। क्या आप जानते हैं दुनिया के मुख्तलिफ़ मुल्कों में पैमाइश के लिए मखसूस अक़साम के पैमाना इस्तेमाल किए जाते हैं, इसलिए नक्शों का मुतालिया करते वक्त रुकावट आ सकती है। इसलिए नक्शे पर हमेशा अददी पैमाना देना मुनासिब होता है। अददी पैमाना एक आफाकी पैमाना है। बच्चों, यहाँ पर जो एटलस से भारत के नक्शे में दर्ज ज़ैल शहरों के दरमियानी फासले की पैमाइश सीधे ख़त की मदद से नक्शे के पैमाने के ज़रिए कीजिए और उसे जदवल में मुकम्मल कीजिए। यह हमारे सामने एक जो टेबल दिया हुआ है, आइए इसको समझते हैं, इसका मुतालिया करते हैं, मुशाहिदा करके इन शहरों पर फासला और उसका हकीकी फासला मालूम करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर शहर के नाम दिए हैं, नक्शे पर फासला क्या होगा उसका और उसका हकीकी फासला क्या है, इनके बारे में हमको लिखना है। सबसे पहले है मुंबई से बेंगलोर तक का फासला हमको यहाँ पे नक्शे में पूछा गया है। तो जो एटलस का नक्शा हम देखते हैं उसमें मुंबई से पुणे तक का जो नक्शे पर जो फासला दिया गया है वो है सिफर अशारिया नौ आठ सम और इसका ज़मीनी फासला यानी किलोमीटर में होता है 980 किलोमीटर। जब हम उसको किलोमीटर में मालूम करते हैं तो उसको हमको सेंटीमीटर में मालूम करके हम उसको नक्शे पर का फासला बता सकते हैं। उसी तरह दूसरा शहर है विजयपुर से जयपुर, ये टोटल फासला है 2000 किलोमीटर का, जिसको हम हमारे नक्शे में बताने जा रहे हैं दो सम। उसके बाद है हैदराबाद से सूरत तक का फासला। हैदराबाद से सूरत तक का फासला जो हम मालूम करते हैं वो 900 किलोमीटर है और इसको हम नक्शे पर सिफर अशारिया नौ सम बता रहे हैं। बच्चों एक ध्यान रखिए, यहाँ पे जो हम सम में ले रहे हैं ये एक सम बराबर एक हज़ार होता है, इसलिए यहाँ पे 900 का कितना हुआ, सिफर अशारिया नौ सम हुआ। उसी तरह जैसे हमने विजयपुर से जयपुर तक का फासला जो 2000 किलोमीटर का था उसको हमने दो सम लिया, तो ये नक्शे में हमको एक सम बराबर एक हज़ार का पैमाना हम यहाँ पे ले रहे हैं। उसके बाद चौथा नंबर है उज्जैन से शिमला तक का रास्ता, ये है फासला एक हज़ार एक सौ चालीस किलोमीटर हकीकी फासला और नक्शे पर उसको बताते हैं एक अशारिया एक चार सम।
अगला है पटना से रायपुर तक का फासला, ये होता है 750 किलोमीटर और इसको हम नक्शे पर जब बताते हैं उसे सिफर अशारिया सात पाँच सम। आखिरी है दिल्ली से कोलकाता का फासला, ये होता है 1000 किलोमीटर, यानी नक्शे पर जब हम उसको बताएंगे तो उसकी पैमाइश होगी एक सम। तो इस तरह हम जो नक्शे पर फासला और हकीकी फासला है इनको पूरा कर सकते हैं। हमारा जदवल यहाँ पे मुकम्मल होता है।
हाँ तो बच्चों, आज हमने सबक नंबर 9 नक्शे का पैमाना इस सबक का मुतालिया किया। उम्मीद है ये सबक आपकी समझ में आ गया हो। अगले पीरियड में एक नए सबक के साथ फिर मुलाकात होगी। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।